दोस्तों, अगर आपके घर पर बिजली कनेक्शन है तो आपने बहुत बार ज़्यादा बिल आने की समस्या का सामना ज़रूर किया होगा। बहुत से लोग हैं जिनकी ये शिकायत होती है कि उनका बिल ज़्यादा आता है, यानी जितना वो यूज करते हैं उससे कहीं ज़्यादा उनको पैसे देने पड़ते हैं। तो कई लोगों ने पूछा था कि इसका समाधान क्या है, तो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि अगर आप भी बहुत ज़्यादा बिल आने की परेशानी से जूझ रहे हैं, बार-बार आपका बिल ज़्यादा आ रहा है, तो उसका मैंने समाधान बताया हुआ है। और समाधान ये है कि आप अपना बिजली बिल खुद से जनरेट कर लें। जी हाँ, अगर आप अपना खुद बिजली बिल जनरेट करते हैं तो आपका बिल कभी भी ज़्यादा नहीं आएगा, क्योंकि देखिए उसका कारण क्या होता है ज़्यादा आने का कि मीटर रीडर हर महीने हमारे घर आता नहीं है, वो अपने ऑफिस में बैठ के ही बिल जनरेट करते रहते हैं और ऐसे में वो बिना मीटर को देखे हुए यूनिट डाल देते हैं। कई बार 40-50 यूनिट, कई बार 70 यूनिट, 80 यूनिट और कई लोगों का तो 100 यूनिट के ऊपर भी बिल चला जाता है। और वो लोग बोलते हैं कि हमारे घर तो कोई आया ही नहीं, फिर बिल कैसे जनरेट हो गया और वो भी इतना ज़्यादा पैसा। तो इसी कारण से होता है क्योंकि वो लोग आते नहीं। अगर हर महीने आएँ और हमारा मीटर देखकर बिल जनरेट करें तो पैसे हमें ज़्यादा नहीं देने पड़ेंगे, क्योंकि जितना हम बिजली यूज़ करेंगे उतने ही पैसे देने पड़ेंगे। तो मैंने आपको बताया हुआ है पिछले वीडियो में किस प्रकार से अपना बिजली बिल खुद से जनरेट करके इस समस्या से बच सकते हैं। अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, आप देख सकते हैं और अपना बिल खुद बनाकर इस समस्या से बच सकते हैं। उसके बाद में कई लोगों का एक कमेंट आया कि हम बिल किस तारीख को जनरेट करें, क्योंकि देखिए हर महीने तो बिल हमारा जनरेट होता है, लेकिन हम किस तारीख में अपना बिल जनरेट करें। तो देखिए उसकी आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपका मीटर रीडर जब भी आपका बिल जनरेट करता है उससे पहले आपको कर देना है। इसकी कोई फिक्स डेट नहीं है, लेकिन ये भी तो आपको नहीं पता है ना कि मीटर रीडर आपका बिल कब जनरेट करेगा। तो ऐसे में एक ही बात है कि आप जितनी जल्दी हो सके, यानी कि जब नया महीना लगता है, नेक्स्ट मंथ जो भी आता है, जैसे कि अभी मई चल रहा है, आपको अगर अगले महीने बिल जनरेट करना है तो आपको अगर अपना बिल जून में जनरेट करना है तो देखिए आपका बिल इससे पहले कि जनरेट हो जाए आपको खुद करना पड़ेगा। और अधिकतर जो होता है वो ये होता है कि 8-10 तारीख के बाद ही मीटर रीडर बिल जनरेट करते हैं, तो इसके पहले आपको जनरेट कर लेना है। यानी कि आपको अधिकतर कोशिश करनी है कि 10 तारीख के पहले ही आप अपना खुद बिल जनरेट कर लें, क्योंकि 10 तारीख के बाद फिर अधिकतर चांस होता है कि आपका बिल कभी भी जनरेट हो जाता है, यानी कि मीटर रीडर के द्वारा, भले ही वो आपके घर आए ना आए वो बात की बात है, लेकिन बिल आपका जनरेट हो जाएगा। कई बार होता है 20-25 तारीख तक भी होता है, लेकिन अब आपको तो ये पता है नहीं कि कब होगा। तो अगर आप खुद से अपना बिजली बिल जनरेट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको ज़्यादा पैसे ना चुकाने पड़े, आप जितनी बिजली खर्चा कर रहे हैं उतने ही पैसे लगें, तो उसके लिए आप 10 तारीख के पहले पहले ही अपना बिल जनरेट कर लें। आशा करते हैं कि आपको इस सवाल का जवाब ज़रूर मिल गया होगा कि आपको अपना बिजली बिल कब जनरेट करना है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों में शेयर भी करिएगा ताकि सबको ये जानकारी मिल पाए। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके जरूर रखें। मैं हमेशा आपके काम की जानकारियाँ लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।